हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं फोर्टीन ऑफ मार्च का editorial, जिसका टाइटल है a tale of two. ये जो editorial है आपको मिलेगा थर्टीन ऑफ मार्च के न्यूज़पेपर में। इस टाइटल में जो टेल दे रखा है आपको, ये नाउन है, ऑफ है ये प्रेपोजिशन है, फिर टू, वैसे तो टू जो होता है वो संख्या होती है, तो फिर यहाँ पे ये होना चाहिए था एडजेक्टिव, जो न्यूमरल एडजेक्टिव्स होते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रेपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट के रूप में है, इसलिए इसको भी क्या कहेंगे, नाउन। तो ये दो की कहानी है, ए है वो डिटर्मिनर है। तो ये कहानी है कितनों की, दो पार्टियों की कहानी है। किसको लेकर लिखा गया है, on alliance building by BJP and Congress. BJP और कांग्रेस के द्वारा जो गठबंधन बनाए जा रहे हैं, अलायंस मतलब गठबंधन है, बिल्ड मतलब बनाना है, उसको लेकर editorial लिखा गया है। काफ़ी सारे वर्ड्स यहाँ पे आपको सीखने को मिलेंगे, पेन नोटबुक लेकर बैठिएगा, हर एक बात को नोट करते चलना। क्या कह रहा है, the BJP and the Congress have taken contrasting approaches to building alliances. यहाँ एक वर्ड दे रखा है आपको कंट्रास्टिंग। कंट्रास्टिंग जो है इसका वर्ड कैटेगरी एडजेक्टिव है और इसका मतलब है, इसे कहेंगे डिफरेंट, ठीक है, या इसे कहेंगे डिसिमिलर। तो डिसिमिलर कहा जा सकता है या डिफरेंट कहा जा सकता है, ठीक है भाई। ये है इसका मतलब कंट्रास्टिंग का। तो क्या कह रहा है, the BJP and the Congress, BJP और कांग्रेस ने क्या किया है, कंट्रास्टिंग अप्रोचेज ली है, मतलब विरोधाभासी यहाँ पे अप्रोच रखी है, बिल्कुल विपरीत या उल्टी अप्रोचेज है इनकी, क्या करने की, बिल्डिंग अलायंसेज, अलायंसेज बनाने की या फिर गठबंधन बनाने की, ठीक है। आप सोचेंगे कि टू के साथ बेस फॉर्म आनी चाहिए, तो भाई टू के साथ बेस फॉर्म तब लगती है जब वो इन्फिनेटिव का काम करे, जब वो एक पर्पस बताए, उद्देश्य बताए। यहाँ पर्पस नहीं बताया जा रहा है, ये अप्रोच के साथ टू लग रहा है। अप्रोच क्या है, अप्रोच ये वाली है, इसलिए बिल्डिंग आ रहा है, ठीक है। तो बीजेपी और कांग्रेस से पहले द है क्योंकि राजनीतिक पार्टियों के नाम से पहले द आएगा। फिर आप पूछेंगे कि इसमें टाइटल में द क्यों नहीं है, तो यहाँ पे हेडलाइंस वगैरह में, मतलब जो शुरुआती बातें होती हैं उसके अंदर इनको ड्रॉप कर सकते हैं हम, वैसे इसके साथ में द आता है, ध्यान रखना है आपको। तो बीजेपी और कांग्रेस से पहले द है, इन दोनों के लिए वर्ब यहाँ पे दे रखी है हैव टेकन, जो प्रेजेंट परफेक्ट है, कंट्रास्टिंग यहाँ पे एडजेक्टिव है, अप्रोचेज यहाँ पे नाउन है, टू यहाँ पे हो गया क्या, प्रेपोजिशन, ठीक है। वैसे अप्रोचेज टू पूरा ही एक प्रेपोजिशन फ्रेज है। फिर बिल्डिंग दे रखा है आपको, वो इसका ऑब्जेक्ट में मतलब फॉर्म दे रखा है, बिल्डिंग अलायंसेज, अलायंसेज है वो आपका नाउन दे रखा है। आगे देखिएगा, after raising its stakes, stakes का मतलब होता है शेयर या पार्टनरशिप, हिस्सेदारी कह दीजिए। और देखिए बहुत सारे नए वर्ड्स आपको पहली स्लाइड में मिल जाएंगे। आफ्टर मतलब बाद में, रेजिंग मतलब बढ़ाना, आफ्टर प्रेपोजिशन है तो आगे आईएनजी है। अपना स्टेक्स बढ़ाने के बाद, अपने हिस्सेदारी बढ़ाने के बाद, in the forthcoming general election, और किस में हिस्सेदारी, आगामी आम चुनाव में। फोर्थ कमिंग क्या है, फोर्थ कमिंग का मतलब होता है इमिनेंट, जो जल्द ही घटित होने वाला हो, जो नज़दीक ही हो, नियरिंग, अप्रोचिंग, आने वाला, है ना। इसे आप अप्रोचिंग भी कह सकते हो, A double P R O A C H I N G, ये सब इसके मतलब हैं। तो अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने के बाद किसमें, आगामी आम चुनाव में, by declaring a target of 400 seats, क्या डिक्लेयर करके कि भी इन्होंने कहा है कि हमारा लक्ष्य है अब की बार 400 सीट्स हम लेकर आएँगे अलॉन्ग विद अलाइज। ये सीट्स किसके साथ, अपने जो मित्र पार्टियाँ हैं उनके साथ, अपने अलाइज के साथ। The ruling Bharatiya Janata Party, ऐसा कह के जो सत्ताधारी पार्टी है बीजेपी, इज मॉपिंग अप। ये मॉप अप जो है, ये मॉप अप जो है ये कई सारे मतलब देता है। वैसे मॉप अप का मतलब क्लीन करना भी होता है, है ना, पोछा लगाना जिसको बोलते हैं। मॉप अप का मतलब एंड करना, फिनिश करना भी होता है। यहाँ पे इसका मतलब है फॉर्म करना, बनाना, ठीक है। यहाँ पे जो इसका मतलब है इस कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग ये है बनाना। तो ये क्या कर रही है, बना रही है पॉलिटिकल पार्टनर्स, राजनीतिक साझेदार अक्रॉस द कंट्री, मतलब पूरे देश भर में। इस अक्रॉस का मतलब है संपूर्ण। टू रिसरेक्ट, रिसरेक्ट का मतलब क्या है, रिवाइव करना, या फिर इसे क्या कहेंगे, इसे कहेंगे ब्रिंग बैक टू लाइफ। क्या कहेंगे, ब्रिंग बैक टू लाइफ, पुनर्जीवित करना, ब्रिंग बैक टू लाइफ, ये इसका मतलब है पुनर्जीवित करना। नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, ये अलायंस का नाम है एनडीए। क्या कहना चाह रहा है फिर देखो, आगामी आम चुनाव में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने के बाद ये डिक्लेयर करके कि हम 400 सीट्स यहाँ पर हमारा टारगेट है, अपने घटक पार्टियाँ हैं उनके साथ, ऐसा करके बीजेपी जो सत्ताधारी पार्टी है वो क्या कर रही है, पॉलिटिकल पार्टनर्स बना रही है, राजनीतिक साझेदार बना रही है, किस में, पूरे देश भर में, किस लिए, एनडीए को पुनर्जीवित करने के लिए। बात समझ में आ रही है आपको? रेज जो है वो ट्रांजिटिव वर्ब होती है, याद रखेंगे। ट्रांजिटिव वर्ब है तो इसके बाद ऑब्जेक्ट लगेगा, तो रेजिंग का जो ऑब्जेक्ट है वो स्टेक्स है, इट्स यहाँ पॉजिटिव एडजेक्टिव है। फोर्थ कमिंग एडजेक्टिव होगा, जनरल इलेक्शन में जनरल एडजेक्टिव है और इलेक्शन है वो नाउन है, ठीक है। बाय डिक्लेयरिंग बाय प्रेपोजिशन है तो डिक्लेयरिंग यहाँ पे आईएनजी फॉर्म में है, प्रेपोजिशन के बाद में आईएनजी लगता है, ठीक है। और फिर अ टारगेट में ए डिटर्मिनर है, टारगेट नाउन है, और प्रेपोजिशन है। 400 सीट्स में सीट्स यहाँ नाउन है, 400 है वो एडजेक्टिव है, संख्या बता रहा है। अलॉन्ग विद प्रेपोजिशन फ्रेज है, ये इसका ऑब्जेक्ट है lies. The ruling Bharatiya Janata Party में द डिटर्मिनर है, ये एडजेक्टिव है, भारतीय जनता पार्टी नाम है तो ये नाउन हो गया। इज मॉपिंग अप, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का दे रखा है, is helping verb, mop up है वो मेन वर्ब है। पॉलिटिकल पार्टनर्स में पॉलिटिकल एडजेक्टिव है, पार्टनर्स नाउन है, अक्रॉस है वो आपका क्या हो जाएगा एक, आ, वैसे तो प्रेपोजिशन ये है और प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट आपको दे रखा है तो क्या है, कंट्री नाउन है, द डिटर्मिनर है। टू रिसरेक्ट यहाँ पे इन्फिनेटिव है और द डेमोक्रेटिक में ये द जो है वो डिटर्मिनर है और एनडीए नाउन है। ऐसे करके आप पूरे वर्ड कैटेगरीज एक साथ में गो थ्रू कर सकते हैं।
Just as the BJP is courting allies, ये कोर्ट जो है इसका मतलब है किसी को मनाने की कोशिश करना, किसी को रिझाने की कोशिश करना। किस लिए? क्योंकि आप चाहते हैं कि वो आपको ज्वाइन कर लें, है ना। तो try to, try to convince someone, try to coax someone, है ना, ये मान लो ट्राई टू प्लीज समवन, किसी को मनाने की कोशिश करना। किस लिए? ताकि आप ये चाहते हैं कि आप उसको शामिल कर लें अपने दल के अंदर, इसको बोलते हैं क्या? कोर्ट करना। यहाँ कोर्ट वर्ब है, वैसे न्यायालय होता है नाउन हो तो। Just as the BJP is courting allies with alacrity, alacrity जो है इसका मतलब है तत्परता, इसको रेडीनेस बोलेंगे, रेडीनेस या ईगरनेस बोलेंगे। तत्परता को बोलते हैं क्या? एलेक्रिटी, नाउन है। प्यूटेटिव अलायंस, प्यूटेटिव जो शब्द है नीचे लिख देता हूं, प्यूटेटिव जो शब्द दे रखा है इसका मतलब है, ये यहां वाला वर्ड ये लिख देता हूं यहां पे, इसको आप सपोज्ड कह सकते हैं, कल्पित, काल्पनिक, या फिर इसको आप एलेज्ड भी कह सकते हैं, तथाकथित, जिसके बारे में ऐसा कहा गया, ठीक है। तो कह रहा है कि जस्ट जैसे कि बीजेपी यहाँ पे कोशिश कर रही है बड़ी तत्परता से अलाइज को रिझाने की, तो जो एक काल्पनिक गठबंधन था अपोजिशन पार्टीज का, विपक्षी पार्टियों का, that appeared on the horizon, horizon, on the horizon जो होता है इसका मतलब होता है जो नज़दीक हो, इमिनेंट हो, अबाउट टू हैपन हो, अबाउट टू हैपन और एग्जिस्ट, हराइजन बोलते हैं इसको, अबाउट टू हैपन और एग्जिस्ट, जो जल्द ही घटित होने वाला हो या जो एग्जिस्टेंस में आने वाला हो। तो जो लग रहा था दैट यहाँ पे आ रहा है पॉलिटिकल पार्टीज के अलायंस के लिए, तो वो अलायंस जो लग रहा था कि मिड 2023 में, कि 2023 में लगभग ऐसा लग रहा था कि ये नज़दीक है, इज अनरेवलिंग, ठीक है। वो कल्प काल्पनिक सा गठबंधन था, है ना, वो एकदम यथार्थ रूप में ऐसा नहीं था कि आपके सामने वो आ ही गया था, लेकिन वो ऐसा कहा जा रहा था कि अपोजिशन पार्टी का गठबंधन जो है वो बनेगा, जैसे इंडिया अलायंस की बात ये कर रहे हैं, है ना। ये अलायंस जो है, इस अलायंस की वर्ब है इज अनरेवलिंग, ये सुलझ रहा है। अनरेवलिंग का मतलब होता है क्या? सुलझना। सुलझना मतलब इसको अनटेंगल कर सकते हो आप। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है अनटेंगल या डिसएंटेंगल। डिसएंटेंगल, ये दोनों मतलब होते हैं इसके, एंटेंगल और disentangle. If at all it ever took any concrete form, at all मतलब, मतलब इफ एट ऑल, ये नेगेटिव वे में काम करने के लिए, इंटेरोगेटिव वे में काम करने के लिए, डाउट दर्शाने के लिए यूज करते हैं कि कहीं इफ यदि, एट ऑल कभी भी, it ever took any concrete form, इसने, ये इट आ रहा है इस अलायंस के लिए, इसने कभी भी ऐसा लिया हो क्या कॉन्क्रीट फॉर्म। कॉन्क्रीट का मतलब होता है वास्तविक, रियल।
ठीक है, ठोस रूप, फॉर्म मतलब रूप। फिर समझो, जैसे बीजेपी यहाँ पे कोशिश कर रही है, बीजेपी से पहले दे बताया मैंने क्यों आ रहा है, इज कोर्टिंग है वो आ रहा है प्रेजेंट कंटिन्यूअस, तो अपने अलाइज को मनाने की कोशिश कर रही है बड़ी तत्परता से। तो जो प्यूटेटिव अलायंस है, जो कल्पित, जो काल्पनिक गठबंधन है अपोजिशन पार्टीज़ का, जिसने कि 2023 के बीच में ऐसा लगा कि ये होने ही वाला है, ये गठबंधन जो है वो अब रूप लेने ही वाला है, अब ये सुलझ रहा है, ठीक है, एंटेंगल हो रहा है। जैसे कि मानो कि इसने कभी ऐसा रूप पहले कभी नहीं लिया हो, अब जाके इसने यथार्थ रूप लिया हो, ये इसका मतलब है, ठीक है। देखिए मैंने कहा था बहुत सारे वर्ड्स हैं, तो यहाँ पे इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये सारे वर्ड्स भी नोट डाउन करने हैं आपको। <clears throat> आगे देखो, the BJP has announced a tie up with Chandrababu Naidu Telugu Desam party. BJP की वर्ब है वो हैज अनाउंस्ड है, बीजेपी ने अनाउंस किया क्या, अ टाई अप, गठबंधन। टाई अप का मतलब क्या है, गठबंधन। इसने अनाउंस किया ये गठबंधन किसके साथ, चंद्रबाबू नायडू के तेलुगु देशम पार्टी के साथ। विच यहाँ पे इस पार्टी के लिए आ रहा है, वो पार्टी जिसने अलग कर लिया था रास्ता। पार्ट का मतलब क्या है, लीव समवन, किसी को छोड़ देना या सेपरेट फ्रॉम समवन, किसी से अलग हो जाना। तो जिसने अपने रास्ते अलग कर लिए थे 2018 में, ओवर का मतलब होता है रिलेटेड टू, यहाँ पे जो इसका मतलब है ये प्रेपोजिशन है, इसका मतलब रिलेटेड टू। किस मुद्दे को लेकर अलग हो गया था, अनफुलफिल्ड प्रोमिसेस फॉर आंध्र प्रदेश की, बीजेपी ने जो आंध्र प्रदेश के लिए वादे किए थे वो पूरे नहीं किए, ऐसा कह के अलग हो गए थे। बीजेपी की वर्ब है वो हैज अनाउंस्ड है, बीजेपी ने अनाउंस किया, क्या अनाउंस किया, ये ऑब्जेक्ट हो गया एक गठबंधन, किसके साथ, चंद्रबाबू नायडू की पार्टी तेलुगु देशम पार्टी के साथ, जिसने कि अपने रास्ते अलग कर दिए। विचार है इस पार्टी के तेलुगु देशम पार्टी के लिए, इसने अपने रास्ते अलग कर लिए 2018 में, किस मुद्दे को लेकर कर लिए, अनफुलफिल्ड प्रोमिसेस को लेकर। प्रोमिसेस यहाँ नाउन होगा, अनफुलफिल्ड यहाँ पे होगा एडजेक्टिव, ठीक है। और किसको लेकर, आंध्र प्रदेश को लेकर जो वादे किए थे वो बीजेपी ने पूरे नहीं किए थे, इसलिए ये यहाँ से चले गए थे दूर, इनसे रास्ते अलग कर लिए थे। Mister Naidu has slowly made his way back, mister Naidu ने धीरे धीरे वापसी का रास्ता किया। तो मिस्टर नायडू की वर्ब है वो हैज है, स्लोली एडवर्ब ऑफ मैनर है, ठीक है, तरीका बता रहा है कैसे, और हैज के साथ मैन वर्ब दे रखी है ये मेड, ये मैन वर्ब, ये हेल्पिंग वर्ब। फिर इसने वापसी का रास्ता लिया इस व्यक्ति ने टू द एनडीए, एनडीए की तरफ, बाय डिस्टेंसिंग हिमसेल्फ, कैसे किया, अपने आप की दूरी बनाकर, ये बाई के साथ आईएनजी आ गया, हिमसेल्फ अपने आप को दूर करके किससे, ऑपोजिशन से, विपक्ष से, विपक्ष से अपने आप को दूर किया और एनडीए में वापसी का रास्ता इन्होंने लिया। The BJP is assiduously, assiduously का मतलब होता है डिलीजेंटली, बड़ी मेहनत से, बड़े परिश्रम से, है ना। एसिड्यूअस के साथ एलवाई लग रखा है, एडवर्ब है, एसिड्यूअस होता है वो एडजेक्टिव होता है, एलवाई लग गया तो ये एडवर्ब हो गया। इसे डिलीजेंटली बोलेंगे, इसे परसिस्टेंटली बोलेंगे, ठीक है। <clears throat> तो बीजेपी ने बड़े परिश्रम से, बड़ी निरंतरता से बीजू जनता दल को भी मनाने का यहाँ पे क्या कर रही है, प्रयास कर रही है। कॉर्टिंग का मतलब मनाने का, रिझाने का प्रयास कर रही है। बीजू जनता दल भी पार्टी का नाम है तो दल लग रहा है। टू रिवाइव देयर अलायंस, किस लिए? अपने गठबंधन को पुनर्जीवित करने के लिए। रिवाइव का मतलब वही रिसरेक्ट है, है ना, ब्रिंग बैक टू लाइफ है। फॉर्म्ड बिटवीन जो बना था कब, उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2009 के बीच, कहाँ पर? ओडिशा में, ठीक है। फिर समझिए, बीजेपी कोशिश कर रही है और कैसे कर रही है, एसिडुअसली कोशिश कर रही है, बड़ी मेहनत से, बड़ी परिश्रम से, निरंतरता से कोशिश कर रही है बीजू जनता दल को कोर्ट करने की, इसको रिझाने की, इसको मनाने की। किस लिए? अपना अलायंस बनाने के लिए, रिवाइव करने के लिए। वो अलायंस कौन सा अलायंस? ये अलायंस नाउन है। कौन सा अलायंस जो बना था, ये एडजेक्टिव है इसका। इस बीच में बना था, ओडिशा में बना था। क्लियर है भाई यहाँ तक? आगे देखो, और मैं थोड़ा सा बता दूं आपको कि अभी लाइव क्लासेस भी स्टार्ट हम कर चुके हैं। तो कल क्लास हुई थी लगभग 8:45 के करीब, तो आप आज भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्लास इवनिंग में लगभग साढ़े आठ से नौ बजे के बीच या सवा नौ बजे के करीब क्लास स्टार्ट होगी। और टॉपिक जो है वो पहले ही मैं टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा कि ये टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, तो उस हिसाब से आप लोग तैयार रहें। इवनिंग में लाइव क्लास ले सकते हैं और ये आपका शाम को पाँच बजे सेशन मिल ही रहा है, ठीक है। और आने वाले दिनों में बहुत सारे चीज़ें आपको यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाई जाएंगी। और पेड कोर्सेज अगर आप एक्सेस करना चाहते हैं तो फिर आपको एक लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में Ashish Classes एप्लीकेशन का, वो एप्लीकेशन डाउनलोड करें, वहाँ से आपको पेड कोर्सेज एक्सेस करने हैं तो आप कर सकते हैं। डेमो वीडियोस वहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है ना। आगे देखिए, the Akali Dal is waiting for the farmers agitation to blow over. Blow over का मतलब है शांत होना, मतलब डिसअपियर होना बिना कोई सीरियस कॉन्सिक्वेंस के, इसको बोलते हैं ब्लो ओवर। तो लिख देता हूं मैं इसको, टू डिसअपियर, गायब होना, विदाउट बगैर सीरियस कॉन्सिक्वेंस, मगर बगैर दुष्परिणामों के गायब होना, मतलब शांत होना, ये होता ब्लो ओवर। अकाली दल जो है वो वेट कर रही है, वेट के साथ फोर लगता है, और वेट फोर के, वेट फोर के बराबर हम रखते हैं क्या? अवेट। वेट फोर के बराबर क्या रखते हैं? अवेट, ये ध्यान रखेंगे। तो अकाली दल जो है वो वेट कर रहा है किसका? फार्मर्स एजिटेशन का, मतलब किसानों के इस एजिटेशन का। एजिटेशन का मतलब है विद्रोह, आंदोलन जो चल रहा है। फार्मर प्लूरल है, देखो एस लगाने के बाद अपोस्ट्रोफी लगा है, और मैंने बताया हुआ है कि अपोस्ट्रोफी जिसमें लगेगा वो नाउन होगा, और अपोस्ट्रोफी के बाद जो शब्द होगा वो भी नाउन होगा। तो फार्मर्स भी नाउन है और एजिटेशन भी यहाँ पे नाउन है। क्लियर है? तो अकाली दल जो है वो वेट कर रहा है किसका? किसानों के आंदोलन का खत्म होने का, कि किसान अपना आंदोलन खत्म कर दे, इसका वेट कर रहा है। Before it could make its next move, किससे पहले? अपने नेक्स्ट मूव लेने से पहले, अपना अगला कदम उठाने से पहले। पोटेंशियली, पोटेंशियली का मतलब होता है पॉसिबली, To march back to the NDA camp, किस लिए? ताकि ये एनडीए कैंप में जा सके। शायद इसका कारण ये है कि ये चाहते हैं कि एनडीए एनडीए कैंप में, एनडीए का जो दल है उस, उस ग्रुप में वापस जुड़ सकें। एफर्ट्स आर ऑन, एफर्ट्स की वर्ब है आर, एफर्ट्स अभी जारी हैं, ऑन का मतलब कंटिन्यूअस है। To bring the All India Anna Dravida Munnetra Kazhagam, ये पार्टी का नाम है, तो ये प्रयास है कि इसको भी वापस लाया जाए एनडीए के फोल्ड में। फोल्ड का मतलब ग्रुप है, ठीक है, इस समूह में तमिलनाडु में, तो तमिलनाडु में इस ग्रुप को साथ लाया जाए, ऐसा प्रयास भी जारी है। एफर्ट्स की वर्ब क्या है? आर है। क्लियर है यहाँ तक? आगे डिस्कस करेंगे, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। द मोस्ट स्ट्राइकिंग, स्ट्राइकिंग जो है यहाँ पे ये सब, ये नोटिसेबल है ना, ये है नोटिसेबल, सबसे ज़्यादा नोटिस करने वाली बात, सबसे ज़्यादा जो एक सबसे अलग दिखने वाली बात, स्ट्राइकिंग यहाँ पे एडजेक्टिव है, वो है all, all the recent realignments, realignment मतलब चेंजेस है ना, चेंजेस, ये जो उथल पुथल चल रही है, ये जो चेंजेस मतलब हो रहे हैं पोजीशंस में, ये पोजीशंस जो लगातार बदल रही हैं उसको लेकर के लिखा गया रीअलाइनमेंट्स। रिसेंट है वो एडजेक्टिव है, रीअलाइनमेंट्स नाउन है। तो जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे नोटिस करने वाली बात है हाल फिलहाल के चेंजेस में, वो है हैज़ बीन। अब ये मोस्ट स्ट्राइकिंग की वर्ब है हैज़ बीन, हालांकि ये वैसे एडजेक्टिव होता है स्ट्राइकिंग, इसको इसने नाउन के रूप में यूज़ किया है क्योंकि अंडरस्टूड जो बात है इसने नाउन को ड्रॉप कर दिया यहाँ पे, स्ट्राइकिंग के बाद में लगाया नहीं, स्ट्राइकिंग थिंग मान लीजिए, है ना। सबसे ज़्यादा यहाँ पे नोटिस करने वाली बात है वो क्या है, तो हैज़ बीन इसकी वर्ब है। That of Janata Dal chief and Bihar chief minister Nitish Kumar, वो है किस बारे में, जनता दल जो चीफ है और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, ये सबसे ज़्यादा स्ट्राइकिंग बात रही। Who, who are Nitish Kumar के लिए ये जो व्यक्ति है इज नाउ चैंपियनिंग, चैंपियन का मतलब है सपोर्ट करना या प्रमोट करना, साथ देना। तो ये व्यक्ति जो है वो अब, अब साथ दे रहा है किसका, थर्ड कंसेक्यूटिव टर्म, कि लगातार तीसरी बार, कंसेक्यूटिव का मतलब है सक्सेसिव, लगातार, ठीक है, कि लगातार तीसरी बार बीजेपी सेंटर में आ जाए, इसका साथ दे रहा है। After calling for, call for का मतलब होता है आस्क फॉर, या फिर इसे कहते हैं डिमांड, मांग करना। और कॉलिंग इसलिए आ रहा है क्योंकि आफ्टर प्रेपोजिशन है यहाँ पे। किसके बाद, इस चीज की मांग करने के बाद कि इसको हराया जाए, इट, इट्स आ रहा है बीजेपी के लिए, इसको हराया जाए। प्रीसीडिंग मंथ्स का मतलब पिछले महीनों में, प्रीसीडिंग एडजेक्टिव है, इसका मतलब प्रीवियस है, मंथ्स नाउन है, ठीक है। तो पिछले महीनों में इसने कहा था, इस व्यक्ति ने कहा था कि बीजेपी को हराएंगे, अब ये उस बात को भूल चुके हैं और अब ये कह रहे हैं कि बीजेपी को सेंटर में लेकर आएंगे, लगातार तीसरी बार सेंटर में लेके आएंगे। इस बात को ये चैंपियन कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, है ना, साथ दे रहे हैं। ये था आज के इस editorial में। अब हम एक ट्रांसलेशन वाला जो सेंटेंस है वो देख लेते हैं।
अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव के लिए एक बार फिर जो बाइडन और डोनाल्ड ट्रंप के बीच आमना सामना होगा। मैंने हमेशा आपको एक बात बताई है कि ट्रांसलेशन को अप्रोच करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये होता है कि आप सेंटेंस का सब्जेक्ट देखें कि सब्जेक्ट क्या है, उसके बाद उसके वर्ब को देखें कि वर्ब कौन सी उसके साथ लगेगी। तो यहाँ पे सब्जेक्ट जो है ना, वो ये है आमना सामना, ठीक है, इसको बोलता है फेस ऑफ। तो ये देयर से बनेगा सेंटेंस, देयर होगा तो will be future indefinite, there will be a face off, there will be a face off, आमना सामना होगा किस किस के बीच में, between Joe Biden and Donald Trump, Joe Biden and Donald Trump, ये हो गया आमना सामना होगा। There will be a face off between Joe Biden and Donald Trump, ठीक है, किसके लिए, अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव के लिए, फॉर अमेरिकन प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, ये आपका ट्रांसलेशन हो गया है, ठीक है। सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब, फिर आगे की कहानी हमें नोट करनी पड़ती है। <clears throat> देखो दे रखा है there will be a face off once again, अच्छा वंस अगेन मैंने छोड़ दिया है, एक बार फिर से दे रखा है फेस ऑफ वंस अगेन, एक बार फिर से, ये वंस अगेन शुरुआत में भी आ सकता है, ठीक है ना। Once again between Joe Biden and Donald Trump for the US presidential election, मैंने अमेरिकन लिख दिया, यूएस लिख दिया, एक ही बात है। तो ये आपका आज का editorial हुआ। मुलाकात होगी अब आज इवनिंग में एक सेशन के थ्रू, जिसका मैं टॉपिक बता दूंगा Telegram पर, और कल हम शाम पाँच बजे editorial हम डिस्कस करेंगे ही। तब तक के लिए नमस्कार, thank you very much.